इस वीडियो में बात करेंगे इंडिया और श्रीलंका के बीच में होने वाले तीसरे और फाइनल मुकाबले के बारे में। आप सभी को पता है दुनिया भर के जितने यूट्यूबर हैं टेलीग्राम पे जो टीम वगैरह प्रोवाइड करते हैं, वो आज से दो दिन पहले से ही वीडियो बना करके बैठे हैं इस मैच की, जबकि इस मैच में बताने लायक कुछ भी नहीं है। बस जितनी बार बताने लायक है बस वो मैं आपको बताऊँगा, उसके लिए मेरे को लगता है इतना टाइम बहुत है। राजकोट में मैच होने वाला है, आपको मेनली इसमें वेन्यू एंड पिच रिपोर्ट को पता रखना है। यहाँ पे टोटल चार मैच हुए हैं, चारों में बहुत सारे रन बने हैं। रन किस तरीके से बने हैं वो भी मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ। यहाँ पे चार मैच में दो बार बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किया है, दो बार बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। एवरेज फर्स्ट इनिंग का स्कोर 180 के आसपास, यानी रन बहुत अच्छे बनते हैं। और यहाँ जो अगर मैं टी ट्वेंटी डोमेस्टिक की बात करूँ, उसमें टोटल दस में से छः बार बैटिंग सेकंड ने विन किया है, तीन बार बैटिंग फर्स्ट और एक टाई हुआ है। उसमें भी एवरेज फर्स्ट इनिंग का स्कोर लगभग 170 के आसपास है। लेकिन आपको यहाँ पे केवल बैट्समैन के ही फेवर में टीम नहीं बनानी, क्योंकि एक तरफ श्रीलंका है, एक तरफ इंडिया है। तो इंडिया वाले इस बार पिछले मैच का बदला लेना चाहेंगे और वन साइडेड मैच को हरा सकते हैं। यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की टीम ने हाईएस्ट 201 रन बनाया है, यानी एक हाईएस्ट स्कोर वाला ग्राउंड है और बहुत रन यहाँ पे बनते हैं। अब यहाँ पे प्लेइंग 11 की बात की जाए, दोनों टीम में कोई भी चेंज आपको देखने को नहीं मिलेगा। इंडिया की टीम हो सकता है कर सकती है, हर्षल पटेल को ला सकती है किसी की जगह पे, अदरवाइज अर्शदीप सिंह ने नो बॉल फेंकी थी तो इसको ध्यान में रख करके, अदरवाइज इनका पहले के मैचेस को देखा जाए तो बहुत बड़े बड़े परफॉर्मेंस हैं। अब यहाँ पे कुशाल मेंडिस बहुत अच्छी फॉर्म में, इसलिए हमको लेना है, ईशान किशन को भी लेना है। टॉप ऑर्डर के बैट्समैन है तो आप इनको नहीं हटा सकते हो। यहाँ पे सूर्य कुमार यादव बहुत अच्छी फॉर्म में है। पी निशांका ने पिछले मैच में ठीक किया था, बट फिर भी हम इनको फ़िलहाल के लिए नहीं लेंगे, उतनी अच्छी इनिंग इन्होंने नहीं खेली थी। दसुन सनाका ने हर मैच में अच्छा किया है। दीपक हुड्डा अगर पहले बैटिंग आती है तो कंसिडर कर सकते हो। सी असलांका अच्छे टच में दिख रहे थे तो ये आपकी टीम में होने चाहिए। आप शुभम गिल को ट्राई कर सकते हो, हो सकता है इस मैच में अच्छा कर जाए। यहाँ से हार्दिक पंड्या बॉलिंग करा रहे हैं, बैटिंग थोड़ी नीचे आती है लेकिन कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। हसरंगा आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। धनंजय डिसिल्वा को बॉलिंग का मौका नहीं मिल रहा है इसलिए उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, बैटिंग से भी कुछ नहीं कर रहे हैं। अक्षर पटेल आपके लिए इंपॉर्टेंट है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से कर रहे हैं। सी करुणारत्ने भी ठीक ठाक कॉन्ट्रीब्यूशन इन्होंने दोनों मैच में दिया है, तो इनको अगर आपको लेना है फिर इन दोनों में से आपको जो भी लगता है फ्लॉप होगा आप हटा देना। बॉलिंग सेक्शन में आपके लिए मस्ट पिक जो रहेंगे वो यहाँ से उमरान मलिक, लास्ट मैच में आपने देखा कितना शानदार परफॉर्मेंस किया, तीन विकेट लिया, पहले मैच में भी दो विकेट लिया था, इंपॉर्टेंट रहेंगे। शिवम मावी ने पहले मैच में अपने डेब्यू मैच में चार विकेट लिया था, लास्ट मैच में कुछ खास नहीं कर पाए थे, बट आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, विकेट टेकिंग बॉलर हैं। इसके अलावा यहाँ पे एक और बॉलर आपको लेना है, अब आप या तो श्रीलंका का लो या तो इंडिया का लो। मैं आपको सजेस्ट करूँगा अर्शदीप सिंह को ले लेना, पिछले मैच को भूल जाओ, इस मैच में ही अच्छा कर सकते हैं। चहल का भी ऑप्शन है, ये भी अच्छा कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे थिक्साना का ऑप्शन है एंड यहाँ पे रंजीता और मधुशंका का ऑप्शन है, ये तीनों अपने दिन पे ज़्यादा विकेट्स ले सकते हैं। सी वी सी की बात की जाए तो इंडिया की तरफ से अक्षर पटेल अब नंबर वन पे आ गए हैं सीवीसी की चॉइस में, दोनों मैच के परफॉर्मेंस के बेसिस पे। अदरवाइज इंडिया की पहले बैटिंग आती है तो ईशान किशन को आप बना सकते हो, सूर्य को बना सकते हो, हार्दिक पांड्या को बना सकते हो। हार्दिक पांड्या की भी बैटिंग आएगी। सेकंड बैटिंग में डाउटफुल रहेगा कि इनकी बैटिंग आएगी कि नहीं आएगी, और बॉलिंग से उतने विकेट्स भी इनको नहीं मिल रहे हैं। दोनों ही मैच में विकेट नहीं मिले। पहले मैच में उनतीस रन बनाया, दूसरे में बारह रन बनाया, लेकिन विकेट नहीं मिला। तीन ओवर दो ओवर किया था। यहाँ पे उमरान मलिक को भी बना सकते हो वाइस कैप्टन या कैप्टन, ये भी विकेट्स ले रहे हैं। तो इस तरीके से है, और तो कोई इंपॉर्टेंट प्लेयर मेरे को नहीं दिख रहा है। तो इस तरीके से आपको टीम बनानी है। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा। आपका host Ankur is signing out, bye.